जिला सर्मोर में पुलिस की समाज को नशा मुक्त बनाने के मोहिम लगातार चारी है। इसी कड़ी में नहन क्षित्र के सुरला में नहन पुलिस द्वारा नशा जागरुकता शिविर का आयोजन किया गया जिसमें लोगों को नशा जागरुकता संबंधी जानकारी दी गई। नशे के खिलाफ अपनी मुहिम के तहत नहन के सूरला में पुलिस विभागत्वारा नशा जागरुकता शीविर लगाया गया जिसमें अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विरेंदर ठाकुर और सदर्थाना के ऐसे चुब विजय कुमार ने सूरला पंचायत में मौके पर जाकर लोगों को नशे संबंधी जान करे थी एसपी विरेंदर ठाकुर ने बताया कि पुलिस की इस मोहिम का मुख्य उद्देश्य समाज को नशे से दूर रखना है उन्हों का कि पुलिस का मकसद समाज के हर वर को इस मोहिम से जोड़ना है ताकि मिलकर नशे का खात्मा किया जा सके विरेंदर ठाकु ने कहा कि पूलिस द्वारा जो जागरुकता शीवर आयो जीद किये जा रहे हैं इसमें लोगों का भरपूर सहयोग मिल रहा है आज बिशेशत उर्पे हमने यहाँ पे पंचायत सुरला को चुना इसमें जितने भी हमारे ग्राम पंचायत के लोग थे यहाँ पे क्रीब आपने देखाए कि कोई डिर सो के क्रीब यहाँ और कुछ एक बच्चे भी यहाँ पे आये थे हमारा मकसद सिंपल सिंपल है कि नशाय निवारन में जो हमारे कमेटिय मुटरिय थोड़ देख इसमें लोगों को शामिल करना है और इस परकार से जहां कहीं से भी कोई इंफोमेशन हमें बिलती है नशाय के प्रती उसको नयाप करना है यह हमारे मकसद है और इसको पूरी तरह से अप्रूटेट करना है अपने पंचायत लेबल से लेके जब पंचायत लेबल से अमारे इस परकासि नशा मुक्ति का पूरा मुहीम सफल रहेगा तो इस ढंक से पूरे परदेश में भी सफल रहेगा और इसी संदर्प से आज हम इस मौके पर स्थानिय पंचायत परदान चंचल शर्मा ने बताया कि पूलिस त्वारा जो पहल की जा रही है वो काफी सरानी है उन्होंने कहा कि लोग इस मुहीम में हर संभव पूलिस की मदद करने के लिए तयार है हमारे सामने आती हैं देखने में और हम हमेशा पूलिस का स्योग हमेशा चाते हैं और हम भी हमेशा इनके साथ हैं सिटी चैनल के लिए नाहन से सतीश शर्मा की रिपोर्ट और हमेशा रिवादा वाजम् वाजडा स्योग हैं